नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
जेएसएससी में 921 पदों पर भर्ती 30 मई से करे आवेदन। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने मंगलवार को Jharkhand नगरपालिका सेवा संवर्ग संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2022 का विज्ञापन जारी कर दिया है। Jharkhand में 921 अधिकारियों की नियुक्ति होगी। इसके लिए 30 मई से ऑनलाइन आवेदन लिए जाएंगे। अभ्यर्थी 29 जून की मध्य रात्रि तक आवेदन कर सकेंगे। बता दें, 2 जुलाई की मध्य रात्रि तक परीक्षा शुल्क जमा होगा, जबकि फोटो व हस्ताक्षर अपलोड कर आवेदन पत्र का प्रिंट आउट लेने के लिए 5 जुलाई तक लिंक उपलब्ध रहेगा। 6 से 10 जुलाई तक अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन में अपना नाम, जन्म तिथि, ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर को छोड़कर किसी भी अशुद्ध जानकारी को संशोधित भी कर सकेंगे। Jharkhand में आज से बारिश। राजधानी रांची सहित राज्य के लगभग सभी जिलों में समय से पूर्व यानी इस माह के अंत तक या जून के प्रथम सप्ताह में मानसून दस्तक दे सकता है। पिछली बार भी मानसून समय पर आया था, जबकि पिछले तीन वर्षों से राज्य के कई जिलों में सूखा का दौरा रहा। इस बार अंडमान में केरल से 12 से 13 दिन पहले ही मानसून पहुंच सकता है। यह आमतौर पर 9 से 10 दिन पहले पहुंचता था। बता दें, मौसम विभाग के अनुसार केरल में मानसून के पहुंचने की तारीख एक जून है। ऐसे में माना जा रहा है कि अंडमान में मानसून 18 मई तक पहुंच जाएगा। सीएम Hemant को चुनाव आयोग का नया नोटिस, 10 दिन में मांगा जवाब। सीएम हेमंत सोरेन ने चुनाव आयोग द्वारा भेजी गई नोटिस पर अपना पक्ष पेश करने के लिए चार हफ्तों का समय मांगा था, लेकिन सीएम के आग्रह के बावजूद आयोग ने उन्हें 10 दिन का अतिरिक्त समय दिया है। अब सीएम श्री सोरेन को माइनिंग लीज लेने के मामले में 20 मई तक आयोग के समक्ष अपना पक्ष रखना होगा। बता दें, पहले श्री सोरेन को 10 मई तक जवाब देना था। इधर 5 अप्रैल को ही सीएम ने आयोग को भेजे गए आवेदन में समय बढ़ाने का आग्रह किया था। अपना आवेदन चुनाव आयोग को स्पीड पोस्ट के माध्यम से भेजा था। Jharkhand में ग्यारहवीं की मैथ और बायोलॉजी परीक्षा रद्द। Jharkhand बोर्ड की ग्यारहवीं की गणित और जीव विज्ञान की हुई पहले टर्म की परीक्षा को रद्द कर दिया गया है। अब अगले महीना सेकेंड टर्म के साथ इन दोनों विषयों के पहले टर्म की भी परीक्षा होगी। इसके लिए Jharkhand एकेडमिक काउंसिल ने अधिसूचना जारी कर दी है। जैक के अध्यक्ष डॉक्टर अनिल कुमार महतो के निर्देश के बाद सचिव महीप कुमार सिंह ने इसका विज्ञापन जारी कर दिया। बता दें, ग्यारहवीं के पहले टर्म की गणित और जीव विज्ञान की परीक्षा सोमवार को आयोजित की गई थी। dumka में गणित के प्रश्न और उत्तर परीक्षा से पहले रविवार रात को ही इंटरनेट में अपलोड कर दिए गए थे।
Jharkhand Panchayat chunav को लेकर 12 से 15 मई तक ड्राई डे। पंचायत चुनाव के पहले चरण के मतदान को लेकर रांची जिला के सभी 18 प्रखंडों में चार दिनों तक ड्राई डे रहेगा। इस संबंध में उपायुक्त छवि रंजन ने कहा है कि चुनाव को लेकर 12 मई 2022 के अपराह्न तीन बजे से लेकर 15 मई 2022 के पूर्वाह्न सात बजे तक ड्राई डे रहेगा। इस दौरान जहां-जहां चुनाव आचार संहिता लागू है, उस क्षेत्रों में क्षेत्रों में शराब की बिक्री नहीं होगी। बता दें, वरीय पुलिस अधीक्षक सुरेंद्र झा ने बताया कि चुनाव के दौरान लाइसेंसी हथियार भी जमा कराए जा रहे हैं। राज्य के पाँच स्कूलों में सैटेलाइट माध्यम से वर्चुअल क्लास शुरू। राज्य के पाँच स्कूलों में जेईपीसी के सहयोग से सैटेलाइट के माध्यम से वर्चुअल क्लास सोमवार को शुरू हो गया। पायलट प्रोजेक्ट के तहत इसे पाँच स्कूलों में शुरू किया गया है। राजधानी रांची के राजकीयकृत प्लस टू उच्च विद्यालय लादुपडी सोनाहातू में आईसीटी लैब में डेमो क्लास का आयोजन किया गया। इसका मुख्य स्टूडियो रातू स्थित जेसीआरटी कार्यालय में बनाया गया है। बता दें, सैटेलाइट के माध्यम से संचालित इस वर्चुअल क्लास में पाँचों स्कूल के विद्यार्थी मुख्य स्टूडियो से जुड़ गए हैं। आईएएस पूजा सिंघल का मामला पहुँचा Jharkhand हाईकोर्ट। Jharkhand की सीनियर आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल का मामला Jharkhand हाईकोर्ट पहुँच गया है। प्रवर्तन निदेशालय की छापेमारी और पूछताछ के बाद अब Jharkhand हाईकोर्ट में पूजा सिंघल के खिलाफ जनहित याचिका दायर हुई है। इसके तहत आईए दायर कर मामले की जाँच सीबीआई से कराने का आग्रह किया गया है। बता दें, प्रार्थी अरुण कुमार दुबे की ओर से अधिवक्ता राजीव कुमार ने आईए याचिका दाखिल की है। रिश्वत लेने में Jharkhand पुलिस विभाग सबसे आगे। भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो एसीबी ने वर्ष 2021 में रिश्वत लेने के आरोप में दर्ज 50 केस में आरोपियों की गिरफ्तारी को लेकर विभागवार आंकड़ा तैयार किया है। इसके अनुसार राज्य के विभिन्न जिले में काम करने के एवज में रिश्वत मांगने के मामले में पुलिसकर्मियों पर सर्वाधिक मामले दर्ज हैं। बता दें, रिश्वत लेने के 50 मामलों में 17 पुलिसकर्मी से जुड़े हैं। वहीं रिश्वत मांगने में दूसरे नंबर पर राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के कर्मियों का नाम आया है। हजारीबाग में नाबालिग के साथ पुलिसकर्मी ने किया दुष्कर्म। एक नाबालिग के साथ दुष्कर्म करने के मामले में पुलिसकर्मी अरविंद कुमार मेहता पर हजारीबाग जिला के मुफस्सिल थाना में दर्ज किया गया है। यह मामला पीड़ित नाबालिग की मां ने दर्ज कराया है। इसके अनुसार घटना मंगलवार की दोपहर डेढ़ बजे बडासी गाँव में घटी। आरोपी पुलिसकर्मी अरविंद कुमार मेहता बडासी गाँव का रहने वाला है। वह रामगढ़ जिला पुलिस बल में पदस्थापित है। प्राथमिकी में कहा गया है कि नाबालिग घर से सटे बाथरूम में नहाकर कमरे में जा रही थी। नाबालिग घर पर अकेले थी।
पलामू में जमीन से निकली मां दुर्गे की मूर्ति। Jharkhand के पलामू जिले के हुसैनाबाद अनुमंडल के बराही धाम गांव में आयोजित श्री रामदूत हनुमान प्राण प्रतिष्ठा इक्यावन कुंडीय श्री लक्ष्मी नारायण महायज्ञ पूर्णाहुति और भव्य भंडारा के साथ संपन्न हो गया। बता दें, यह महायज्ञ भारत के महान संत श्री श्री एक हजार आठ श्री त्रिदंडी स्वामी जी महाराज के पाद सेवक जगत गुरु श्री सुंदर राज स्वामी के सानिध्य में किया गया। दो मई को कलश यात्रा के साथ भव्य शोभा यात्रा निकाली गई थी। वहीं तीन मई से महायज्ञ शुरू हुआ था। इस दौरान 105 फीट हनुमान जी की मूर्ति पर हेलीकॉप्टर से पुष्प वर्षा की गई थी। प्रवचन के दौरान जमीन से मां दुर्गा की मूर्ति निकली। मुख्य यजमान महायज्ञ के संयोजक रणधीर कुमार सिंह और उनकी पत्नी संजना सिंह के अलावा बड़ी संख्या में श्रद्धालु शामिल हुए। पंचायत चुनाव को लेकर रांची डीसी ने मोराबादी के डिस्पैच सेंटर का किया निरीक्षण। पंचायत चुनाव के पहले चरण को लेकर रांची जिला प्रशासन की तैयारी पूरी है। इसी कड़ी में डीसी छवि रंजन ने मोराबादी स्थित डिस्पैच सेंटर का निरीक्षण किया। पहले चरण का चुनाव 14 मई 2022 को और मतगणना 17 मई 2022 को है। रांची जिला के चार प्रखंड बुड्डू, राहे, सोनाहातू और तमाड़ प्रखंड में पहले चरण में चुनाव होना है। बता दें, पंचायत चुनाव के मद्देनजर मोराबादी के डिस्पैच सेंटर का निरीक्षण करने के दौरान रांची डीसी छवि रंजन ने प्रथम चरण के मतदान के लिए संबंधित कोषांग के सीनियर अधिकारियों से पोलिंग पार्टी के डिस्पैच, कर्मियों के बैठने की व्यवस्था, मैपिंग सुविधाओं आदि की जानकारी देते हुए आवश्यक दिशा निर्देश दिए। गुमला में दीवार लेखन और पोस्टरबाजी कर पंचायत चुनाव का विरोध। गुमला सदर प्रखंड के बरटोली गांव की दीवारों पर दीवार लेखन कर पंचायत चुनाव का विरोध किया है। पंचायत चुनाव को असंवैधानिक बताते हुए लोगों ने चुनाव में भाग नहीं लेने के लिए कहा गया है। असामाजिक तत्वों द्वारा किए गए दीवार लेखन की सूचना पर प्रशासन गंभीर है। बीडीओ, सीओ और थानेदार विनोद कुमार गांव पहुंचकर ग्रामीणों से बैठक किए। ग्रामीणों को पंचायत चुनाव में भाग लेने और वोट डालने की अपील की गई। ग्रामीणों ने बताया कि किसने दीवार लेखन किया है इसका पता नहीं है। इधर प्रशासन दीवार लेखन करने वाले शरारती तत्वों की तलाश कर रही है। Jharkhand कैबिनेट की अहम बैठक। Jharkhand में राजनीतिक उठापटक के बीच मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अगुवाई में राज्य कैबिनेट की अहम बैठक 11 मई को होने जा रही है। उम्मीद है कि इस महत्वपूर्ण मंत्रिपरिषद बैठक में जनहित के बड़े फैसले लिए जाएंगे। बैठक में प्राइवेट विश्वविद्यालय के कई प्रस्तावों को हरी झंडी मिल सकती है। कार्मिक विभाग से मिली सूचना के मुताबिक मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के नेतृत्व में राज्य कैबिनेट की बैठक बुधवार को Jharkhand मंत्रालय भवन में होगी।
आईएएस पूजा को देख हर कोई हक्का बक्का, ईडी ने पूछे सवाल। खान व उद्योग सचिव पूजा सिंघल से मंगलवार को ईडी के दफ्तर में पूछताछ होनी थी। बता दें, मीडिया कर्मियों की संभावित भीड़ को देखते हुए ईडी दफ्तर में व उसके सामने सीआरपीएफ के पुरुष व महिला सिपाहियों की भारी तैनाती की गई थी। सुबह के करीब ग्यारह बजकर ग्यारह मिनट पर पूजा सिंघल की कार जैसे ही ईडी कार्यालय के गेट के पास पहुँची, पुख्ता सुरक्षा के बावजूद मीडिया कर्मियों ने उनसे सवालों की बौछार की। पूजा सिंघल के मुँह से एक शब्द भी नहीं निकला। ईडी परिसर में अपनी कार से उतरकर वह सीधे कार्यालय के भीतर चली गई। आईएएस पूजा अभिषेक झा को ईडी ने 10 घंटे तक खंगाला। घपले घोटाले, आय से अधिक संपत्ति और भ्रष्टाचार की संगीन आरोपों से घिरी Jharkhand की खनन और उद्योग सचिव पूजा सिंघल को किसी भी सूरत में रांची नहीं छोड़ने का निर्देश प्रवर्तन निदेशालय ने दिया है। मंगलवार को करीब 10 घंटे तक लंबी पूछताछ के बाद रात करीब 9 बजे उन्हें छोड़ दिया गया। साढ़े नौ घंटे की पूछताछ के बाद पूजा सिंघल व उनके पति अभिषेक झा को ईडी ने बुधवार को भी पूछताछ के लिए बुलावा देकर छोड़ दिया है। बता दें, पूजा सिंघल और उनके पति अभिषेक झा को ईडी की ओर से यह भी कहा गया है कि वे किसी भी सूरत में रांची स्थित मुख्यालय छोड़कर कहीं नहीं जाएँगे। Jharkhand में आसनी तूफान का असर। चक्रवाती तूफान आसनी का असर Jharkhand के कई जिलों में भी देखने को मिलेगा। ग्यारह, बारह और तेरह मई को बारिश और वज्रपात को लेकर येलो अलर्ट भी जारी किया गया है। इस दौरान पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां के साथ ही देवघर, धनबाद, dumka, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़, साहिबगंज, सिमडेगा के अलावा रांची, खूंटी, रामगढ़, बोकारो, हजारीबाग और गुमला के कुछ हिस्सों में हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। मौसम वैज्ञानिक केंद्र रांची के वरीय अभिषेक आनंद ने बताया कि पूर्वानुमान के अनुसार Jharkhand के दक्षिणी, उत्तर पूर्वी और मध्य भाग में मेघ गर्जन, वज्रपात के साथ हल्की बारिश हो सकती है। आईएएस पूजा सिंघल पर कड़ी कार्रवाई कर सकती है हेमंत सरकार। भ्रष्टाचार के संगीन आरोपों में घिरी Jharkhand की आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल के खिलाफ मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की सरकार कड़ी कार्रवाई कर सकती है। सत्तारूढ़ दल झामुमो ने पूजा सिंघल पर कार्रवाई के मामले में बड़ी बात कही है। झामुमो विधायक सुदीप कुमार सोनू ने कहा है कि खान एवं उद्योग विभाग के सचिव पूजा सिंघल के खिलाफ राज्य सरकार कार्रवाई कर सकती है। झामुमो विधायक ने झामुमो कार्यालय में प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि ईडी ने उन्हें समन दे दिया है, लिहाजा राज्य सरकार उनके खिलाफ कार्रवाई कर सकती है। जल्द ही इस पर निर्णय होगा। उन्होंने आईएएस पूजा सिंघल के खिलाफ कार्रवाई के संकेत दिए हैं।
जेल अस्पताल से अमन ने मांगी रंगदारी। धनबाद जेल के अस्पताल से ही कुख्यात अपराधी अमन सिंह ने वहां के प्रसिद्ध सर्जन डॉक्टर समीर को रंगदारी के लिए कॉल किया और धमकाया। जेल से मिले सीसीटीवी फुटेज की जांच में इसके संकेत मिल रहे हैं। बता दें, सीसीटीवी फुटेज की जांच के बाद कारा महानिरीक्षक ने धनबाद के जेल अधीक्षक व जेलर से स्पष्टीकरण पूछा है। संतोषजनक जवाब नहीं मिलने पर कारा महानिरीक्षक जेल के दोनों ही अधिकारियों के विरुद्ध अनुशासनात्मक कार्रवाई के लिए अनुशंसा करेंगे। शिबू सोरेन की राह में रोड़ा, कांग्रेस ने मांगी राज्यसभा सीट। राज्यसभा चुनाव में अभी भले ही देर हो, सत्तारूढ़ गठबंधन ने इस पर हाथ पैर पटकना शुरू कर दिया है। सीट को लेकर अभी से अपनी अपनी दावेदारी शुरू हो गई है। कांग्रेस इस सीट पर अपना पहला हक मान रही है। Jharkhand प्रदेश कांग्रेस कमेटी के प्रभारी अविनाश पांडे ने दावा किया है कि पिछली बार कांग्रेस ने झामुमो के लिए यह सीट छोड़ी थी और इस बार यह सीट कांग्रेस को मिलनी चाहिए। कांग्रेस प्रभारी ने कहा, इस मुद्दे पर दोनों दल आपस में बैठकर तय करेंगे और आपसी सहमति से ही उम्मीदवार का चयन किया जाएगा। परीक्षा केंद्र में प्रवेश नहीं देने पर काट ली हाथ की नस। आठवीं बोर्ड की परीक्षा में 10 मिनट लेट पहुंचने पर शिक्षिका ने एक छात्रा को परीक्षा केंद्र में प्रवेश नहीं दिया। इससे दुखी नाबालिग छात्रा ने तनाव में आकर अपने ब्लेड से हाथ की नस काट ली है। वह बुरी तरह से जख्मी हो गई। यह मामला लातेहार जिला मुख्यालय के धर्मपुर मोड़ स्थित सरस्वती शिशु मंदिर विद्यालय में बनाए गए परीक्षा केंद्र पर हुई। जानकारी के अनुसार मंगलवार को आठवीं बोर्ड की परीक्षा सुबह नौ पैंतालीस में शुरू होने वाली थी, लेकिन छात्रा सुबह नौ पचपन परीक्षा केंद्र पर पहुंची। यहां मौजूद शिक्षिका ने छात्रा को परीक्षा केंद्र में प्रवेश नहीं करने दिया। नई शराब नीति पर Jharkhand हाईकोर्ट ने सरकार से मांगा जवाब। Jharkhand हाई कोर्ट के chief justice doctor Ravi Ranjan व जस्टिस एस एन प्रसाद की अदालत में राज्य सरकार की ओर से बनाई गई नई उत्पाद नीति के खिलाफ दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान अदालत Jharkhand राज्य बेवरेज कॉरपोरेशन लिमिटेड को प्रतिवादी बनाने का निर्देश दिया। अदालत ने कॉरपोरेशन और राज्य सरकार से जवाब मांगा है। मामले में अगली सुनवाई इक्कीस जून को होगी। बीएड इंट्रेंस परीक्षा स्थगित। Jharkhand हाई कोर्ट के chief justice doctor Ravi Ranjan व जस्टिस एस एन प्रसाद की अदालत में बीएड कॉलेज में छात्रों के नामांकन को लेकर बनाई गई नियमावली के खिलाफ दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान अदालत ने रांची विश्वविद्यालय और राज्य सरकार से जवाब मांगा है। अदालत ने पूछा है कि उक्त नियमावली बनाने में कानून का पालन किया गया है, इससे संबंधित दस्तावेज कोर्ट में पेश करे। Jharkhand combined entrance competitive examination board की ओर से अदालत में अंडरटेकिंग दी गई कि फिलहाल बोर्ड अभी उक्त परीक्षा नहीं लेगा। इसके बाद अदालत ने इस मामले की सुनवाई 6 जून को निर्धारित की है।
घर बैठे खुलवाए राष्ट्रीय पेंशन योजना खाता। एनपीएस के लिए अब भाग दौड़ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ऐसा इसलिए क्योंकि अब ग्राहक घर बैठे ही राष्ट्रीय पेंशन योजना की खाता खुलवा सकेंगे। डाकघर तेजी से हाईटेक हो रहा है। ग्राहक सेवाएं ऑनलाइन की जा रही है। हाल ही में मेल से जुड़ी सेवाएं, रजिस्ट्री, पार्सल, स्पीड पोस्ट आदि की बुकिंग के लिए क्यूआर कोड स्कैन कर पेमेंट करने की सुविधा भी शुरू की गई है। इस कड़ी में अब ग्राहक एनपीएस का खाता घर बैठे खोल सकेंगे। एनपीएस के लिए अभी तक डाकघर के चक्कर काटने पड़ते थे, लेकिन अब यह सेवा भी ऑनलाइन हो गई है। Jharkhand में महिला, वरिष्ठ नागरिक और दिव्यांग को होल्डिंग टैक्स में छूट। Jharkhand के सभी नगर निकायों में लिए जाने वाले होल्डिंग टैक्स में एक अप्रैल से बदलाव किया गया है। अब संपत्तियों पर होल्डिंग टैक्स सर्कल रेट के आधार पर लिया जाएगा। इससे होल्डिंग टैक्स में काफ़ी बढ़ोतरी हो जाएगी। लेकिन राहत की बात यह है कि महिला, वरिष्ठ नागरिक, दिव्यांग आदि को टैक्स में छूट दी जाएगी। बता दें, Jharkhand नगर पालिका संपत्ति कर नियमावली 2022 के अनुसार सभी नगर निकाय क्षेत्र में एक अप्रैल से संपत्ति कर की वसूली होगी। स्कूलों में इस हफ्ते से गर्मी की छुट्टियां। Jharkhand के निजी व सरकारी स्कूलों में गर्मी छुट्टी की उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। इसे लेकर सभी निजी स्कूलों में तैयारियां भी पूरी हो चुकी है। कुछ एक स्कूल में तो छुट्टी की घोषणा भी कर दी गई है, जिससे छात्र छात्राओं में जहां हर्ष का माहौल है, वहीं दूसरी ओर दो वर्षों बाद शुरू हुई ऑफलाइन कक्षाओं के बाद जो उत्साह व उमंग का दौर था, उस पर कुछ दिनों के लिए विराम लग जाएगा। बता दें, शहर के कुछ स्कूलों में समर कैंप तो कहीं ऑनलाइन माध्यम से सीनियर स्टूडेंट के लिए एक्स्ट्रा क्लासेस की व्यवस्था भी की गई है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.